नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग Dhyeya IAS संस्थान के छठे नंबर के टेस्ट पेपर पर चर्चा करेंगे। ये टेस्ट पेपर जो है यूपीपीसीएस के लिए है और ये टेस्ट पेपर जो है विश्व के भूगोल पर आधारित है। साथ ही इसमें जो है मई 2023 के करंट अफेयर को भी सम्मिलित किया गया है, जिसके तहत हम लोग 150 क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं और इसके व्याख्या को भी हम लोग विस्तार से जानेंगे। तो शुरू करते हैं आज का टेस्ट पेपर नंबर छठवां, क्वेश्चन नंबर एक के साथ। क्वेश्चन नंबर पहला देखते हैं हम। तो सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। एक तरफ जनजातियां हैं, दूसरी तरफ उनका क्षेत्र दे रखा है। तो युवा युमा जनजाति है, ये कहाँ पे पाई जाती है? ये जो है मैक्सिको और जो है कैलिफोर्निया में पाई जाती है। तो इसलिए इसका मिलान जो है फोर्थ से हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है ए ऑप्शन गलत हो जाएगा, सी भी गलत हो जाएगा और डी भी गलत हो जाएगा। और सान जनजाति जो है ये कहाँ पे पाई जाती है? ये दक्षिणी चीन, म्यांमार और थाईलैंड में पाई जाती है। तो ये जो है तीसरे से मिल जाएगा। और इंका जनजाति है जो, ये दक्षिणी अमेरिका के पेरू देश की जनजाति है, तो ये दूसरे से मिल जाएगा। और कंबा जनजाति जो है केन्या की है, यानी मध्य केन्या में पाई जाती है। तो इस प्रकार से यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला है नॉर्वे, दूसरा है इंडोनेशिया, तीसरा है रूस, चौथा है कनाडा। तो यहाँ पे कहा गया है क्वेश्चन में कि उपर्युक्त को उनके तटरेखा की लंबाई के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे घटते क्रम में है तो सर्वाधिक लंबाई है कनाडा, तो ये चौथे पायदान पे, तो यहाँ पे सी और डी गलत हो जाएगा। अब अगला नंबर आएगा नॉर्वे का, तो ये दूसरे नंबर पे, तो यहाँ पे ऑलरेडी बी भी गलत हो जाएगा, तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है तीसरे नंबर पे रूस, इंडोनेशिया आएगा, चौथे पे जो है आ, कौन सा आएगा, चौथे पे ये आएगा आ, रूस, तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन के बारे में बताना है। तो इसके बारे में दो कथन दे रखे हैं। पहला कथन कह रहा है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन जो है का विस्तार जो है केवल अमेजन बेसिन और कांगो बेसिन तक है। और दूसरा कथन है कि रोजवुड, महोगनी तथा जो है आबनूस जैसे कठोर लकड़ियों वाले वृक्ष जो है प्रमुखता से पाए जाते हैं कहाँ पर, आ, इस जो है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन में। तो यहाँ पे कहा गया है कि उपरोक्त में से कौन से कथन यहाँ पे सही है।
तो यहाँ पे तीसरे को देखा जाए तो केवल जो है आ, जो है दूसरा कथन यहाँ पे सही है, लेकिन पहला कथन यहाँ पे गलत है, क्योंकि जो है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो है ये अक्सर जो है 200 सेमी से अधिक वर्षा वाले स्थानों जैसे और 15 से 30 डिग्री सेल्सियस तक के तापमान वाले स्थानों पर पाए जाते हैं। ऐसी जगह पाए जाते हैं जहां 200 सेमी से अधिक वर्षा वाले स्थान हो या जो है और जो है 15 से 30 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान हो उस स्थान का, वहीं पे ये वन जो है पाए जाते हैं। और इसके अलावा जो है इन वनों का विस्तार जो है विषुवत रेखा के पास जो है 10 डिग्री उत्तर से 10 डिग्री दक्षिण अक्षांशों के मध्य पाया गया है। और कहा गया है कि कहा जाता है कि अमेजन बेसिन, कांगो बेसिन तथा दक्षिण पूर्वी एशिया में इंडोनेशिया एवं न्यू गिनी के क्षेत्र तक जो है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन पाए जाते हैं। तो यहाँ पे जो है विस्तार के लिए पूछा गया था, अमेजन बेसिन और कांगो बेसिन का जिक्र था, लेकिन जो है इसका विस्तार कहाँ तक है, दक्षिण पूर्व एशिया में इंडोनेशिया एवं न्यू गिनी के क्षेत्र तक इसका विस्तार है। तो इसलिए यहाँ पे पहला कथन गलत हो जाता है, केवल दूसरा कथन यहाँ पे सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौथा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो यहाँ पे देखा जाए तो जो है स्थानीय पवनें कौन सी होती हैं, तो स्थानीय पवनें जो है आमतौर पर जो है छोटे क्षेत्रों में जो है प्रभावित, छोटे क्षेत्रों को जो है प्रभावित करती हैं और क्षोभ मंडल के निचले स्तरों तक ही सीमित रहती हैं। तो यहाँ पे कुछ स्थानीय पवनों का जिक्र है और उनके क्षेत्र का जिक्र है। तो जो है आ, कहा गया है गिबली जो स्थानीय पवन है ये कहाँ पर है, लीबिया में, लीबिया में। तो ये गलत हो जाएगा, इराक लिखा है, हालांकि ये लीबिया में है। अगला है बाईस जो है स्थानीय पवन है ये है स्विट्जरलैंड में, तो यहाँ पे ये सही हो जाएगा। अगला है सामल स्थानीय पवन है, ये कहाँ पे पाई जाती है, इराक में, ना कि जावा में, तो इसलिए ये भी गलत है। अगला है हबूब स्थानीय पवन है, तो ये जो है सूडान में पाई जाती है, ना कि मैक्सिको में, तो ये भी गलत है। अगला है क्वेश्चन नंबर पांचवा, रेशम की तरह सफ़ेद मेघ काफ़ी अधिक ऊंचाई लगभग जो है 10 से 15 किमी तक पाए जाते हैं। रेशम की रेशम की तरह सफ़ेद मेघ जो है काफ़ी अधिक ऊंचाई तक पाए जाते हैं, जो सामान्यतः चक्रवातों के आगमन के पूर्व आकाश में उभर आते हैं। तो उन्हें किस बादल के रूप में जाना जाता है ये आपको बताना है। तो उन्हें जो है पच्छाब बादल के रूप में जाना जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर छठवां। क्वेश्चन नंबर छठवां है, नीचे दो कथन दिए गए हैं।
जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है कि बंगाल की खाड़ी का औसत सागरी सतह तापमान जो है अरब सागर की अपेक्षा अधिक है, अतः चक्रवातों की उत्पत्ति अधिक होती है। और इसका कारण है कि समुद्री तट का तापमान और आर्द्रता जो है चक्रवातों के निर्माण के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है आ, पहला कथन भी सही है, अभिकथन भी सही है और इसका कारण भी सही है और आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है। तो इस प्रकार ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां। सातवां नंबर क्वेश्चन है कि वायुमंडली वायुमंडल की परतों को ऊंचाई के अनुसार उनका आरोही क्रम में बताइए। तो यहाँ पे आरोही क्रम में देखा जाए तो जो है पहला है ट्रोपोस्फियर, जिसे क्षोभ मंडल कहा जाता है। तो इसको ले लेते हैं थोड़ी देर के लिए, इसको क्षोभ मंडल कहा जाता है। यह भूमध्य रेखा पर जो है 18 किमी, मध्य अक्षांश पर 18 किमी और ध्रुवों पर जो है लगभग 8 किमी तक लंबा हो सकता है। ठीक है, तो ये पहला हो जाएगा। इसके अलावा है समताप मंडल, जिसको स्ट्रेट्रो स्ट्रेटोस्फीयर कहा जाता है, इसको ले लेते हैं, इसे समताप मंडल कहा जाता है हिंदी में। और यह क्षोभ मंडल और मध्य मंडल के मध्य में स्थित होता है और क्षोभ मंडल की ऊपरी सीमा से इसकी ऊंचाई जो है 50 किलोमीटर तक मानी गई है। और अगला है मीसोस्फीयर, जिसे मध्य मंडल कहा जाता है, तो इसको ले लेते हैं। यह जो है पृथ्वी की सतह से 50 से 80 किलोमीटर ऊपर स्थित है। और इसके अलावा है अगला है थर्मोस्फीयर, इसे जो है तापमंडल कहा जाता है। तो मीसोस्फीयर के ऊपर स्थित वायुमंडल के भाग को जो है जो है थर्मोस्फीयर कहा जाता है। तो यहाँ पे जो है क्रमबद्ध नहीं दिख रहा किसी में भी, तो इसलिए यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर आठवां, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। एक तरफ चक्रवात है सूची फर्स्ट में और सूची सेकंड में है नामकरण करने वाला देश है। तो ये ऑप्शन में दे रखा है कि चक्रवात जो है मोचा जो था उसका नामकरण किस देश द्वारा किया गया था, तो यमन द्वारा, दूसरे से मिल जाएगा। और चक्रवात जो था मिचोंग, इसका नामकरण हुआ म्यांमार द्वारा, तो ये तीसरे से मिल जाएगा। और सी ऑप्शन में है चक्रवात बिपरजॉय, ये जो है बांग्लादेश द्वारा दिया गया। और जो है चक्रवात हामून जो है ईरान द्वारा दिया गया। तो इस प्रकार आठवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौवां। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है कि क्षोभ मंडल को परिवर्तन मंडल भी कहा जाता है और इसका कारण है कि इस मंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान तीव्र गति से बढ़ता है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे पहला कथन जो है सही है, लेकिन दूसरा कथन यहाँ पे गलत है, क्योंकि जो है इसमें जो है ऊंचाई के साथ जो है तापमान, जलवाष्प, एरोसॉल एवं गैसों के अनुपात में परिवर्तन होता है और क्षोभ मंडल जो है पृथ्वी के वायुमंडल का सबसे निचला हिस्सा है और इसी परत में जो है आर्द्रता, जलकण, धूलकण, वायु धुंध तथा सभी मौसमी घटनाएँ घटित होती हैं और यह पृथ्वी की पृथ्वी की वायुमंडल का सबसे घना भाग है। तो इसमें इसलिए कहा जाता है कि तापमंडल में जो है बढ़ती ऊंचाई के साथ साथ जो है तापमंडल, तापमान जो है बढ़ता है। तो यहाँ पे आ, सही जवाब होगा सी ऑप्शन। केवल जो है यहाँ पे जो है कहा गया है कि ए ऑप्शन सही है, लेकिन जो है आ, बी ऑप्शन, आर ऑप्शन यहाँ पे गलत है, क्योंकि जो है तापमंडल में है और जबकि क्षोभ मंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान तीव्र गति से बढ़ता नहीं है। ठीक है, तो ये जो घटना घटित होती है ये जो है तापमंडल में घटती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, निम्न में से सही कथनों का चयन करें। पहला है अल्बेडो कुल सौर विकिरण से परावर्तित, परावर्तित विसरित सौर विकिरण की गणना है। और दूसरा कथन है कि शुष्क बालू का अल्बेडो कम और घास स्थल का सर्वाधिक होता है। तो यहाँ पे देखा जाए तो जो है अल्बेडो जो है कुल सौर विकिरण से जो है परावर्तित विसरण सौर विकिरण की गणना है और कुछ वस्तु जो सफ़ेद दिखाई देती है अधिकांशतः प्रकाश को परावर्तित करती है और इसमें एक उच्च एल्बेडो होता है, जबकि कुछ वस्तु जो काली दिखती हैं कल आ, कम एल्बेडो का संकेत देती हैं। इसके अलावा जो है शुष्क बालू का शुष्क बालू का अल्बेडो सर्वाधिक और घास स्थल का कम होता है। तो यहाँ पे कहा जा सकता है कि दूसरा कथन सही है, लेकिन पहला यहाँ पे गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में दे रखा है कि सूर्य तप जो है विषुवत रेखा पर सर्वाधिक और ध्रुवों की ओर कम होता है। इसका कारण दे, दे रखा है कि सौर सौर्यिक विकिरण का जो भाग पृथ्वी की ओर आता है उसे जो है सूर्यतप कहते हैं, जो सभी स्थानों पर समान नहीं होता है। तो नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए।
तो यहाँ पे ग्यारहवीं को देखा जाए तो ए ऑप्शन सही है, ए आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है, क्योंकि जो है सौरिक विकिरण का जो भाग पृथ्वी की ओर आता है उसे जो है सूर्य तप कहते हैं, जो सभी स्थानों पर एक समान नहीं होता है और इसमें जो है स्थानिक परिवर्तन पाया जाता है। और सूर्य तप जो है विषुवत रेखा पर सर्वाधिक और ध्रुवों की ओर कम होता है और विषुवत रेखा पर जो है सूर्य तप की जो है मात्रा है वो ध्रुवों ध्रुवों की ध्रुवों की अपेक्षा लगभग चार गुना अधिक होती है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन ही सही जवाब होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर बारहवां, निम्नलिखित में से कौन एक जो है प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा है? तो यहाँ पे जो है बारहवें में देखा जाए इसका नाम है आ, सुसीमा धारा। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, क्योंकि जो है महासागरी धारा जो है समुद्र समुद्री जल की एक जो है क्षैतिज क्षैतिज गति है जो पृथ्वी के आवर्तन, तापमान में भिन्नता और घनत्व में भिन्नता और वायु दाब से उत्पन्न होती है। तो इसलिए कहा जा सकता है कि जो एक धारा है आ, आ, सुसीमा धारा, वो प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा है। इसके अलावा जो और धाराएं हैं जैसे जो है क्यूराइल धारा है और जो है हम्बोल्ट धारा है और कैलिफोर्निया धारा है, ये सभी जो है जल धाराएं जो है ठंडी जल धाराएं हैं। और इसके अलावा सिर्फ जो है सुसीमा धारा है, ये सिर्फ जो है गर्म जलधारा है। अगला है क्वेश्चन नंबर तेरह है, अवसादी चट्टानों के बारे में कथन देखने हैं और जो है देख के बताना है कि कौन से कथन असत्य है। तो पहला कथन है कि ये चट्टानें जो है जीवाश्म एवं रवे रहित होती हैं। दूसरा कथन है कि जो है स्त्री स्त्री चट्टान भी कहा जाता है इनको, अवसादी चट्टानों को। और तीसरा कथन है कि दामोदर एवं गोदावरी नदी बेसिनों में स्थित जो है अवसादी चट्टानों में कोयला पाया जाता है। चौथा कथन है रासायनिक अपक्षय का कोई जो है प्रभाव नहीं पड़ता है इसमें। तो असत्य कथन का चुनाव करना है। तो यहाँ पे तेरह का देखा जाए तो पहला और चौथा यहाँ पे असत्य है, पहला और चौथा यहाँ पे असत्य है और दूसरा और तीसरा यहाँ पे सही है। तो यहाँ पे देखा जाए तो भूपटल निर्माण करने वाले जो है पदार्थ होते हैं उनको चट्टान कहा जाता है और चट्टानें जो है मुख्यतः खनिजों के संयोग से बनती हैं, यह आप सभी लोगों को मालूम ही होगा। लेकिन अवसादी चट्टानों के बारे में बात की जाए तो इसमें जो है जीव जंतुओं तथा वनस्पति के जीवाश्म पाए जाते हैं और ये चट्टानें जो है रवे रहित होती हैं। इसके अलावा जो है दामोदर एवं गोदावरी नदी बेसिनों में स्थित अवसादी चट्टानें हैं जो उनमें जो है कोयला पाया जाता है और अवसादी चट्टानों पर जो है रासायनिक अपक्षय का जो है प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पे जो है प्रभाव पड़ता है, इसमें नहीं लिखा है तो इसलिए ये गलत है। और यहाँ पे कहा गया है कि ये चट्टानें जीवाश्म एवं रवे रहित होती हैं, तो इसमें रवे पाए जाते हैं तो रहित ऑप्शन जुड़ा है तो इसलिए ये भी गलत हो जाता है।
अगला क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है रूपांतरित चट्टान है? तो यहाँ पे देखा जाए जो है फोर्टीन में देखा जाए तो थोड़ा सा समझ लेते हैं रूपांतरित चट्टान होती क्या है। ताप तथा दबाव अथवा इन दोनों के प्रभाव के कारण जो है आग्नेय तथा अवसादी चट्टानों की जो है काया का रूप एवं उनके समान लक्षण जो है परिवर्तित हो जाते हैं। इसीलिए इन चट्टानों को जो है रूपांतरित या कायांतरित चट्टानों की संज्ञा दी गई है। जैसे कि जो है डायनाइट, गैब्रो और ग्रेनाइट जो है अवसादी चट्टानों के उदाहरण है। और जो है कहा जाता है कि नीस जो होता है वो उच्च तापमान और दबाव के तहत ग्रेफाइट में परिवर्तन से बनने वाली एक जो है रूपांतरित चट्टान है। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन सही जवाब होगा, नीस। अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि सील्ड ज्वालामुखी क्या होता है? तो उसके जो है कुछ कथन दे रखे हैं। तो पहला कथन है कि इसका निर्माण जो है मुख्यतः कम श्यानता वाले बेसाल्ट लावा से होता है। और दूसरा कथन है ये सामान्यतः अधिक विस्फोटक होते हैं। तीसरा कथन है कि अवसादी प्लेट सीमाओं पर पाए जाते हैं। चौथा कथन है कि ईटा एले जो है इथियोपिया के अफार क्षेत्र में स्थित एक जो है सक्रिय सील्ड ज्वालामुखी है। तो उपरोक्त में से गलत कथन का चयन करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखा जाए तो केवल जो है दूसरा कथन यहाँ पे असत्य है, गलत है, बाकी जो है सही है। दूसरा इसलिए असत्य है क्योंकि जो सील्ड ज्वालामुखी होता है ये सामान्यतः कम विस्फोटक होते हैं, अधिक विस्फोटक नहीं होते हैं और इनका निर्माण जो है मुख्यतः कम श्यानता वाले बेसाल्टिक लावा से होता है और ये जो है अपसारी प्लेट सीमाओं पर पाए जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो है कहा जा सकता है कि जो है डी ऑप्शन गलत है, क्योंकि गलत के लिए पूछा गया है तो यहाँ पे अधिक विस्फोटक होता ही नहीं है, ये कम विस्फोटक होता है। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। प्रमुख जो ज्वालामुखी दे रखा है और उनके स्थान वाला देश दे रखा है। तो जो है विलारिका जो ज्वालामुखी है ये कहाँ पर है? ये चिली में है। और माउंट उलाउन जो ज्वालामुखी है ये कहाँ पे है? ये पपुआ न्यू गिनी में है, तो पहले से मिल जाएगा। और किलाउआ जो ज्वालामुखी है ये जो है हवाई द्वीप में है। और मेरापी जो ज्वालामुखी है ये इंडोनेशिया में है। तो इस प्रकार यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन करना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो सी ऑप्शन यहाँ पे असत्य है कि भारत में भूकंप संभावित क्षेत्र जो है जोन फर्स्ट से लेकर जोन फाइव तक है, क्योंकि जो है आ, भारत में जो है भूकंप प्रवण क्षेत्रों को जोन सेकंड से फाइव तक वर्गीकृत किया गया है, लेकिन जो जोन एक है जो वो भूकंप के प्रति सबसे कम संवेदनशील है, तो यहाँ पे गलत हो जाता है, यहाँ पे जोन सेकंड होना चाहिए भारत में जो।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, महासागरों का निम्नलिखित में से कौन सा भाग जो है जीवाश्म ईंधनों का स्रोत है? तो यहाँ पे अठारह का सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, महाद्वीपीय शेल्फ। महाद्वीपीय शेल्फ जो है आ, महासागरों का एक भाग है जो जीवाश्म ईंधनों का स्रोत है। तो यहाँ पे सही जवाब होगा डी ऑप्शन, क्योंकि जो है महाद्वीपीय शेल्फ जो है प्रत्येक महाद्वीपी का जो है विस्तृत सीमांत क्षेत्र होता है और यह महासागर का सबसे उथला भाग होता है। इसका ढाल की बात करें तो ये जो है एक डिग्री या उससे कम होता है और जो है इसकी औसत ऊंचाई जो है अस्सी, अस्सी किमी होती है तथा गहराई जो है तीस मीटर से 600 मीटर तक होती है। और महाद्वीपीय शेल्फों पर जो है लंबे समय तक जो है प्राप्त स्थूल तलछटी अवसाद जीवाश्मी ईंधनों के स्रोत बनते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित वनी बायोम में, में से किस एक में प्राणियों को आहार के लिए प्रवास नहीं करना पड़ता है? तो यहाँ पे देखा गया है सही जवाब होगा बी ऑप्शन, विषुवतीय वन बायोम में। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। यहाँ पर जो है आहार की पूर्ति जो है साल भर बनी रहती है और जो है इसका परिणाम यह होता है कि प्राणियों को प्रवास नहीं करना पड़ता है और इस बायोम की जो प्राथमिक उत्पादकता सर्वाधिक होती है और यहाँ पर जो है वनस्पतियों में वर्ष भर जो है वृद्धि होती रहती है। अगला है क्वेश्चन नंबर बीस, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है कि उच्च अक्षांश में स्थित होने के बावजूद उत्तरी सागर में लवणता अधिक पाई जाती है। इसका कारण है कि उत्तरी सागर में वाष्पीकरण अधिक होता है और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है पहला कथन तो सही है लेकिन इसका कारण आर गलत हो जाता है। इसका कारण आर गलत हो जाता है क्योंकि जो है कहा गया है कि उत्तरी सागर में वाष्पीकरण अधिक होता है। तो यहाँ पे देखा जाए तो उच्च अक्षांश में स्थित होने के बावजूद जो है उत्तरी सागर में लवणता अधिक पाई जाती है और जो है क्योंकि जो है उत्तरी अटलांटिक प्रवाह के द्वारा लाए गए अधिक लवणी जो है अधिक लवणी जल जो है उत्तरी सागर में लवणता में वृद्धि कर देते हैं। और इसके अलावा कहा गया है कि जो है समुद्र जल में घुले हुए ठोस पदार्थों की मात्रा को लवणता कहा जाता है और महासागरीय लवणता जो है वाष्पीकरण वर्षा व नदियों द्वारा लाए गए ताज़ा जल, पवन तथा महासागरीय धाराओं द्वारा नियंत्रित होता है। तो यहाँ पे आ, उत्तरी सागर में वाष्पीकरण अधिक होता है, ये कथन है। तो उत्तरी सागर में वाष्पीकरण जो है आ, अधिक नहीं होता है, तो यहाँ पे जो है ये कथन गलत हो जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन ही करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कनारी झील के सामने क्या है? कनारी झील के सामने क्या है? यह उत्तरी अटलांटिक की एक ठंडी धारा है जो उत्तरी अफ्रीका के पश्चिमी तट के सहारे चलती है। तो ये जो है उत्तरी अटलांटिक, तो यहाँ पे ये सही है। और अगला है अगुलहास। तो अगुलहास के बारे में बात की जाए तो अगुलहास जो है हिंद महासागर में प्रवाहित होने वाली जो है गर्म धारा है, तो ये भी सही है। अगला है हम्बोल्ट धारा, ये जो है दक्षिणी प्रशांत की एक ठंडी धारा है और ये जो है पेरू के समीप, इसे पेरू की ठंडी धारा भी कहा जाता है, तो ये गलत हो जाता है। तो यही सही होगा क्योंकि अगला ब्राज़ील की धारा जो है वो जो है ब्राज़ील की धारा जो है के बारे में बात की जाए तो ये जो है दक्षिण दक्षिण अटलांटिक की एक जो है गर्म जल धा, गर्म धारा है, तो ये भी सही था। तो इस प्रकार से गलत के लिए पूछा था तो सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर 22, वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है। तो वायुमंडल जो है पार्थिव विकिरण से जो है गर्म होता है, क्योंकि जो है आ, कहा गया है कि पृथ्वी की सतह जो है लघु तरंग सौर विकिरण द्वारा गर्म होती है तथा पृथ्वी स्वयं गर्म होने के उपरांत जो है दीर्घ तरंगों के रूप में ऊर्जा विकिरण करने लगती है। और आ, कहा गया है कि दीर्घ तरंग दैर्घ्य विकिरण जो है वायुमंडलीय गैसों जैसे मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड एवं ग्रीन हाउस गैसों द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। इस प्रकार जो है वायुमंडल जो है पार्थिव विकिरण द्वारा गर्म होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, वायुमंडल की वह कौन सी परत है जो जैविक क्रियाओं के लिए महत्वपूर्ण है? तो वायुमंडल की जो है सबसे निचली परत है, सबसे निचली परत है इसकी आ, आ, निचली परत है क्षोभ मंडल और इसकी औसत ऊंचाई जो है लगभग 13 किलोमीटर है और इस मंडल में जो है धूलकण तथा जलवाष्प मौजूद होते हैं और इसी में देखा गया है कि मौसम में परिवर्तन होता है और इसी मंडल में जो है प्रत्येक 165 मीटर की ऊंचाई पर तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड घटता जाता है। और तो यहाँ पे सही जवाब होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24। 24 नंबर क्वेश्चन है पृथ्वी का एल्बिडो क्या होता है? तो ये 24 में सही जवाब है सी ऑप्शन, सौर विकिरण ऊर्जा की परावर्तित मात्रा जो है पृथ्वी का एल्बिडो होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसके एक्सप्लेनेशन की बात करें तो थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो पृथ्वी ना तो ऊर्जा संचय करती है और ना ही इसका जो है ह्रास करती है और यह अपने तापमान को स्थिर रखती है और वायुमंडल से गुजरते समय जो है सौर ऊर्जा का कुछ अंश जो है परावर्तित, प्रकीर्णित एवं अवशोषित हो जाता है। केवल शेष भाग ही पृथ्वी तक पहुंच पाता है और सौर विकिरण की जितनी मात्रा जो है परावर्तित हो जाती है उसे ही जो है पृथ्वी का एल्बिडो कहा जाता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25, तापी प्रतिलोमन के कारण क्या क्या होता है, कौन सी घटना घटित होती है ये बताना है। तो यहाँ पे जो है वायुमंडल में स्थिरता आती है और वर्षा की संभावनाएं कम हो जाती हैं। किस कारण से? तापी प्रतिलोमन के कारण से, क्योंकि जो है ये ऐसी घटना होती है तो ऐसी विपरीत तापी दशा है ये, जिसमें जो है वायुमंडल की परतें नीचे तथा गर्म परतें ऊपर जाती हैं, ऊपर पाई जाती हैं, जिसे जो है तापी प्रतिलोमन कहा जाता है। और तापी प्रतिलोमन जो है के कारण ही जो है वायुमंडल में स्थिरता आती है, जिस कारण जो है वायु का जो है ऊपरीमुखी संचलन स्थगित हो, हो जाता है, जिससे वर्षा की संभावनाएं कम हो जाती हैं। तो इसलिए यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कहाँ पर जो है क्षैतिज पवनों का अभाव पाया जाता है? तो 26 में देखा जाए तो सी ऑप्शन सही है कि डोल ड्रम में जो है क्षैतिज पवनों का अभाव पाया जाता है, क्योंकि जो है डोल ड्रम जो है अत्यधिक निम्न वायु दाब का कटिबंध है और इसका विस्तार जो है 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ अक्षांश के मध्य होता है और इस कटिबंध में जो है क्षैतिज धरातली पवनें नहीं चलती हैं, क्योंकि वह अपने जो है अपने पास आपस में मिलकर जो है गर्म होकर ऊपर उठने लगती हैं, क्योंकि यह पवनें जो है आपस में मिलकर गर्म होकर ऊपर उठने लगती हैं। यही कारण है कि इस कटिबंध में केवल ऊर्ध्वाधर पवनें ही पाई जाती हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को कथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभी कथन में दे रखा है कि पूर्णमासी या अमावस्या को दीर्घ ज्वार का अनुभव होता है। इसका कारण है कि जो है सिजगी की स्थिति में जब सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं तो उनकी सम्मिलित गुरुत्वाकर्षण शक्ति के परिणाम स्वरूप दीर्घ ज्वार का अनुभव किया जाता है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ए आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि जो है पर्वत पदीय पठार एक ओर उच्च पर्वतों से तो दूसरी ओर सागर या मैदान से घिरे होते हैं। दूसरा कथन है कि ब्राजील का पठार और ऑस्ट्रेलिया का पठार जो है पर्वत पदीय पठार के प्रमुख उदाहरण है। तो यहाँ पे देखा गया है कि असत्य कथन का चुनाव करना है। तो यहाँ पे 28 में देखा जाए तो केवल दूसरा कथन यहाँ पे गलत है, लेकिन पहला कथन यहाँ पे सही है, क्योंकि जो है अर्जेंटीना में पेटागोनिया का पठार और संयुक्त राज्य अमेरिका में जो है जो है अपलेशियन पठार जो पड़ता है वो जो है पर्वत पदी पठार के उदाहरण है। लेकिन जो है कहा गया है कि ब्राजील का पठार और ऑस्ट्रेलिया का पठार जो है महाद्वीपीय पठार के उदाहरण है, इसलिए यहाँ पे दूसरा कथन गलत हो जाता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस। उनतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। तो एक तरफ जलसंधि है, दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति है। तो सोया जो जलसंधि है ये, ये कहाँ स्थित है? तो ये जापान सागर एवं जो है ओखोत्स्क पड़ता है, ओखोत्स्क सागर पड़ता है, वहाँ पर स्थित है, दूसरे से मिल जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे पहला गलत, चौथा गलत। अगला है सुगारू जलसंधि, ये जो है जापान सागर एवं प्रशांत महासागर में स्थित है। तो यहाँ पे बी भी गलत हो जाएगा, तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि जो है फॉर्मोसा जो है पूर्वी चीन सागर एवं दक्षिणी चीन सागर में स्थित है और जो है हॉर्मुज जो है फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी में स्थित है, इसलिए सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर तीस, निम्नलिखित में से गलत युग्म का चयन करें। मरुस्थल और उनकी विशेषताएं दे रखी हैं आमने सामने, तो यहाँ पे देखा गया है तीस में, तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन दे रखा है, नूबियन मरुस्थल दे रखा है। ये जो है नूबियन मरुस्थल जो है सहारा मरुस्थल के पूर्वी क्षेत्र में है, सहारा मरुस्थल के पूर्वी क्षेत्र में है, ना कि पश्चिमी क्षेत्र में, तो इसलिए ये गलत हो जाता है और बाकी मिलान सही है। और जो है अटाकामा जो है विश्व का सबसे जो है शुष्कतम मरुस्थल है और यहाँ जो है विश्व का सबसे बड़ा नाइट्रेट का भंडार भी स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। नदियों का मिलान उनके जो है स्थान से करना है, किस स्थान में स्थित है। तो यहाँ पे देखा जाए इकतीस का, तो ओब नदी कहाँ पर है? तो ये जो है रूस में है, चौथे से मिल जाएगा, तो पहला और चौथा गलत हो जाएगा। और हडसन नदी कहाँ पर है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है, तो तीसरे से मिल जाएगा, तो यहाँ पे सी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इरावदी नदी है म्यांमार में, और जो है ओरिनोको नदी है कोलंबिया में। अगला है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, पृथ्वी भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले तीन तत्व कौन से हैं? पृथ्वी की भू भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तीन तत्व कौन सा है, क्रमशः बताइए। तो इसमें जो है अट्ठानवे परसेंट भाग जो है आठ तत्व तत्वों में पाया जाता है, जिसमें छियालीस पॉइंट जो है साठ प्रतिशत जो है ऑक्सीजन, सत्ताईस पॉइंट जो है सत्ताईस पॉइंट बहत्तर प्रतिशत जो है सिलिकॉन, आठ पॉइंट तेरह परसेंट जो है एल्युमिनियम और पाँच प्रतिशत जो है लौह और तीन पॉइंट तिरसठ प्रतिशत जो है कैल्शियम, टू पॉइंट एट थ्री प्रतिशत जो है सोडियम, टू पॉइंट जो है फाइव नाइन प्रतिशत जो है पोटेशियम, टू पॉइंट जीरो नाइन प्रतिशत जो है मैग्नीशियम पाया जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है आग्नेय चट्टान का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए तो आग्नेय चट्टान क्या होता है ये थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो ज्वालामुखी उद्गार के समय जो है भूगर्भ से निकलने वाला लावा धरातल पर जमकर ठंडा होने के पश्चात जो है आग्नेय चट्टान में परिवर्तित हो जाता है। इन्हें जो है प्राथमिक शैल भी कहा जाता है और इनमें जो है जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। उदाहरण के लिए समझते हैं तो जैसे ग्रेफाइट हो गया, माफ़ कीजिए ग्रेनाइट हो गया, बेसाल्ट, पेगमाटाइट और जो है डायोराइट, ग्रेबो, पिच स्टोन, प्यूमिस इत्यादि। इसके अलावा जैसे संगमरमर है, एक जो है रूपांतरित चट्टान है जो अवसादी शैल चूना पत्थर के रूपांतरण से बना होता है। तो संगमरमर एक जो है आग्नेय चट्टान का उदाहरण नहीं है, ये जो है आ, किसका उदाहरण है? ये ये जो है रूपांतरित चट्टान का उदाहरण है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। तो पर्वतों का मिलान किससे करना है? देशों से। तो आ, पहला है पर्वत जो है माउंट टिटलिस, ये कहाँ पर स्थित है? ये स्विट्जरलैंड में है, तो चौथे से मिल जाएगा। तो यहाँ पे बी और सी गलत हो जाएगा। अगला है दक्षिणी आल्प्स, ये जो है न्यूजीलैंड में है, तो ये तीसरे से मिल जाएगा। तो यहाँ पे पहला भी गलत हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। व्हाइट पर्वत कहाँ पे है? ये कैलिफोर्निया में है, पहले से मिल जाएगा। एटलस कहाँ पे है? मोरक्को में। अगला है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, शीतोष्ण कटिबंधी चक्रवातों में शीत वाताग्रों के सहारे मुख्यतः वर्षा किस प्रकार के बादलों में बादलों से होती है? तो यहाँ पे देखा जाए तो कपासी वर्षा मेघ जो है अत्यधिक लंबवत लंबवत विकास वाले मेघ होते हैं और इन मेघों में जो है तेज बौछार पड़ती है और उपल वृष्टि तथा प्रबल झंझावात इनके अन्य लक्षण है। इसके अलावा कहा जाता है कि शीतोष्ण कटिबंधी चक्रवातों में शीत वाताग्रों के सहारे मुख्यतः इन्हीं बादलों से वर्षा होती है। तो यहाँ पे कपासी वर्षा मेघ यहाँ पे सही जवाब है, बी ऑप्शन। अगला है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित में से कौन सी एक भूमध्य रेखी जलवायु की विशेषता नहीं है? तो भूमध्य रेखी जलवायु जो है विषुवत रेखा जीरो डिग्री से दस डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों में जो है विस्तृत है और जो है कहा जा सकता है यहाँ कुछ विशेषताएं हैं इसकी। तो वर्ष भर उच्च तापमान रहता है और उच्च वर्षा होती है, मूसलाधार एवं संवहनी वर्षा होती है और वार्षिक तापमान तापांतर जो है नगण्य होता है और शीत ऋतु का नाप नहीं पाया जाता यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन करेक्ट है कि शीत ऋतु की उपस्थिति होती है यहाँ पे, ये विशेषता इसकी नहीं है क्योंकि यहाँ पे शीत ऋतु नहीं पाई जाती है।
अगला क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सेब उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध बेका घाटी कहाँ अवस्थित है? तो ये बेका घाटी जो है कहाँ पर है? ये लेबनान को मध्य पूर्व का स्विट्जरलैंड कहा जाता है और इसकी राजधानी बेरूत है। और सेब उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध बेका घाटी जो है पूर्वी लेबनान में स्थित है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, लेबनान। अगला है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है एक ही अक्षांश पर स्थित स्थानों के तापमान और जलवायु समान होते हैं। इसका कारण है कि ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करें। तो यहाँ पे देखा गया है तो अड़तीस का देखा गया है तो डी ऑप्शन यहाँ पे आ, सही है, क्योंकि जो है पहला कथन तो गलत है, दूसरा यहाँ पे सही है, क्योंकि जो है ऊंचाई के साथ तापमान में जो है कमी आती है, इसलिए जो है पर्वतीय प्रदेश मैदानों की तुलना में अधिक ठंडे होते हैं और एक ही अक्षांश पर स्थित स्थानों के तापमान और जलवायु में अंतर हो सकता है, क्योंकि उनकी अवस्थिति की ऊंचाई में भिन्नता हो सकती है। जैसे कि मान लेते हैं आगरा और दार्जिलिंग एक ही अक्षांश पर स्थित है, किंतु जनवरी में आगरा का तापमान जो है 16 डिग्री सेल्सियस होगा और जबकि दार्जिलिंग में यह टेम्परेचर जो है चार डिग्री चार डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, पश्चिमी विक्षोभ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है ये भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं। दूसरा कथन है भारत में इनका प्रवेश जो है पूर्वी जेट प्रवाह द्वारा होता है। तो यहाँ पे उनतालीस को देखा जाए तो पहला कथन यहाँ पे सही है, लेकिन दूसरा कथन यहाँ पे गलत हो जाता है। तो पहले समझ लेते हैं पश्चिमी विक्षोभ होता क्या है। तो पश्चिमी विक्षोभ जो होता है वो जो है भारतीय उप उपमहाद्वीप में जाड़े के मौसम में पश्चिमी तथा उत्तर पश्चिम में प्रवेश करता है और ये भूमध्य सागर पर उत्पन्न होते हैं और भारत में इनका प्रवेश जो है पश्चिमी जेट प्रवाह द्वारा होता है। और शीतकाल में शीतकाल में जो है रात्रि के तापमान में वृद्धि इन विक्षोभों विक्षोभों के आने का पूर्व संकेत माना गया है। अगला है क्वेश्चन नंबर चालीस, अपने परिक्रमा पथ में पृथ्वी लगभग किस माध्य वेग से सूर्य का एक चक्कर लगाती है? तो यहाँ पे आ, सही जवाब है 30 किलोमीटर प्रति सेकंड के जो है वेग से चक्कर लगाती है, जबकि अपनी ध्रुवी पर जो है पृथ्वी 1609 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से 24 घंटे में एक चक्कर पूरा करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, कौन सी जलधारा जो है यूरोप का गर्म कंबल के नाम से जानी जाती है?
तो यहाँ पे देखा गया है इकतालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, गल्फ स्ट्रीम को जो है यूरोप का गर्म कंबल कहा जाता है, क्योंकि जो है गल्फ स्ट्रीम जो है उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होने वाली एक गर्म जलधारा है। यह जो है 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास जो है मैक्सिको की खाड़ी में उत्पन्न होकर उत्तर पूर्वी दिशा की ओर 70 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक पश्चिमी यूरोप के पश्चिमी घाट तक प्रवाहित होती है। और यह गर्म धारा जो है अति न्यून तापी प्रदेशों में बर्फ को पिघलाकर वर्ष भर जलमार्ग उपलब्ध कराती है। और यह जो है कहा जा सकता है कि गल्फ ऑफ मैक्सिको से उत्पन्न होने के कारण इसे गल्फ स्ट्रीम भी कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, वह भूगोलवेत्ता जिसने मिस्र को नील नदी का वरदान कहा, तो इनका नाम जो है हेरोडोटस। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर तैतालीस, इसे कुल झील कहाँ पर स्थित है? तो इसे कुल झील जो है किर्गिस्तान में स्थित है। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। यह खारे पानी की झील है और यह एक रामसर, रामसर स्थल है। अगला है क्वेश्चन नंबर चवालीस, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है कि भूमध्य रेखा पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्पन्न नहीं होते हैं। इसका कारण है कि वो भूमध्य रेखा पर जो है कोरियोलिस बल की अनुपस्थिति पाई जाती है। तो नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पे चौवालीस में देखा जाए तो यहाँ पे ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या कर रहा है, ये ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए जो है करमेडिक गर्त जो दे रखी है ये जो है दक्षिणी प्रशांत महासागर में स्थित है, ना कि उत्तरी में, तो ये जो है सही नहीं है, ये ऑप्शन करेक्ट है, बाकी तीनों सही हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, किस वायुमंडलीय परत में संचार उपग्रह अवस्थित किए जाते हैं? तो यहाँ पे जो है सही जवाब है डी ऑप्शन जो है एग्जोस्फीयर में जो है एग्जोस्फीयर परत में जो है संचार उपग्रह अवस्थित किए जाते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और पैटरसन ने जो है वायुमंडल को पांच भागों में बांटा है। सबसे ऊपरी मंडल होता है जिसे बहिर्मंडल कहा जाता है, और इस मंडल में जो है इसी को इसी को जो है एग्जोस्फीयर भी कहा जाता है। और इस मंडल में जो है संचार उपग्रह अवस्थित किए जाते हैं और इसमें वायु अत्यंत जो है विरल होती है तथा ऊपर धीरे धीरे बाह्य अंतरिक्ष में विलीन हो जाती है। अगला है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है कि जो है ब्लैक होल एक ऐसा खगोल की अस्तित्व है जिसे केवल दूरबीन से ही देखा जा सकता है। इसका कारण दे रखा है कि जो है ब्लैक होल पर जो है गुरुत्वीय क्षेत्र इतना प्रबल होता है कि यह प्रकाश को भी नहीं निकलने देता। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करना है। तो यहाँ पे जो है पहला कथन गलत है लेकिन दूसरा कथन यहाँ पे सही है।
क्यों है कि ब्लैक होल एक ऐसा खगोल की अस्तित्व है जिसे दूरबीन से भी प्रत्यक्षता देख पाना संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दे रखा है कि दूरबीन से देखा जा सकता है लेकिन नहीं देखा जा सकता, क्योंकि अत्यधिक उच्च घनत्व होने के कारण इसका प्रबल गुरुत्वीय क्षेत्र किसी भी प्रकार के विकिरण, यहाँ तक कि प्रकाश की किरणों को भी नहीं निकलने देता है। इसलिए जो है अंतरिक्ष, इसलिए अंतरिक्ष दूरबीनों द्वारा ब्लैक होल की उपस्थिति का पता उसके आसपास के पिंडों, तारों एवं गैसों के व्यवहार से लगाया जा सकता है, ना कि दूरबीन द्वारा। अगला क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, एरिडोसोल मृदा का विस्तार पाया जाता है। एरिडोसोल मृदा का विस्तार कहाँ पे पाया जाता है? तो ये जो है आ, पाया जाता है रेगिस्तानी प्रदेशों की लवड़ी व क्षारीय मिट्टी है ये जो है एरिडो एरिडोसोल। तो यहाँ पे जो है सही जवाब होगा बी ऑप्शन, और इसमें ह्यूमस एवं जल का अभाव होता है। अगला क्वेश्चन नंबर उनचास, उद्योगों की अवस्थिति के संबंध में न्यूनतम परिवहन लागत का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके द्वारा दिया गया था? तो ये जो है जर्मन के अर्थशास्त्री थे अल्फ्रेड वेबर, उनके द्वारा 1909 में ये प्रतिपादित किया गया था और इन्होंने अपनी जो है पुस्तक थी theory of location of industries, तो इसमें उन्होंने न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। तो यहाँ पे सही जवाब है सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास, पृथ्वी के नीचे जाने पर जो है कितने मीटर की गहराई पर तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है? तो यहाँ पे बत्तीस मीटर की गहराई पर जो है तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाता है। तो यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन नंबर इक्यावन, निम्नलिखित में से कौन एक जो है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सम्मिलित सबसे छोटा देश है? तो इस देश का नाम है Djibouti. D option correct answer है, ये जो है सबसे छोटा देश है। अगला क्वेश्चन नंबर बावन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है पृथ्वी का बाह्य कोर जो है ठोस अवस्था में है। दूसरा कथन है कि महासागरों के नीचे भूपर्पटी की मोटाई कम जबकि अधिक महाद्वीपों के नीचे जो है ज़्यादा है। तो जबकि महाद्वीपों के नीचे ज़्यादा है महासागरों की जो है आ, मोटाई। तो यहाँ पे देखा जाए बावन का सही जवाब है जो है बी ऑप्शन, केवल दूसरा कथन यहाँ पे सही है लेकिन पहला कथन यहाँ पे गलत है, क्योंकि जो है पृथ्वी के कोर का विस्तार जो है सतह से लगभग उनतीस सौ उनतीस सौ किलो किमी से जो है छः हज़ार तीन सौ इकहत्तर किमी तक है और इसको बाह्य तथा आंतरिक कोर में बांटा जाता है। और जो है बाह्य कोर जो है तरल अवस्था में होती है तथा आंतरिक जो है कोर ठोस अवस्था में है, इसलिए पहला कथन यहाँ पे गलत हो जाता है और दूसरा कथन यहाँ पे सही जवाब होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर तिरपन, निम्नलिखित में से कौन सी एक दशा जो है वायु राशि की उत्पत्ति के लिए आवश्यक शर्त नहीं है? तो यहाँ पे तिरपन का सही जवाब है ए ऑप्शन, वायुमंडलीय जो है वायुमंडलीय अस्थिरता, अस्थिरता वायुमंडलीय अस्थिरता जो है वायु राशि की उत्पत्ति के लिए आवश्यक शर्त नहीं है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, माउंट हकाका बोरा, बोराजी किस देश की सर्वोच्च चोटी है? तो यहाँ पे चौवन को देखा जाए तो म्यांमार के उत्तरी भाग में ये स्थित है। आ, ये जो है आ, आ, माउंट हकाका बोराजी, और ये जो है पाँच हज़ार आठ सौ इक्यासी मीटर यहाँ जो है यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? C option, Myanmar. अगला है क्वेश्चन नंबर पचपन, अफ्रीका महाद्वीप के सहारा मरुस्थल में पाई जाने वाली निम्न में से कौन सी एक जनजाति विदेशी पर्यटकों के लिए मार्गदर्शक का कार्य करती है? तो यहाँ पे देखा गया है पचपन का सही जवाब है बी ऑप्शन, तुआरेग जो पाई जाती है, तुआरेग जो जनजाति है वो विदेशी पर्यटकों के लिए मार्गदर्शक का कार्य करती है। और इसके लिए एक और जनजाति है बुशमैन, ये जो है कालाहारी मरुस्थल में पाए जाते हैं। तथा जैसे एक और जनजाति है पिग्मी, ये जनजाति का निवास स्थान जो है कांगो बेसिन है। अगला है क्वेश्चन नंबर छप्पन, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन और दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में है कि जापान में बाजार आधारित लौह एवं इस्पात के कारखाने पाए जाते हैं। इसका कारण है कि यहाँ पर लोहे एवं कोयले के बृहत्तम भंडार की कमी है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पे पहला कथन सही है, ए आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या कर रहा है, क्योंकि जो है जापान में प्रचुर जैव ऊर्जा संसाधनों का भी अभाव देखने को मिलता है। और जापान जो है विश्व के कई देशों से उच्च कोटि का लौह खनिज तथा कोक कोयला आयात करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? हिमनद का मिलान जो है घाटियों से करना है। तो जो है सत्तावन में देखा जाए तो यहाँ पे देख दे रखा है कि नुब्रा घाटी जो है कहाँ का मिलान क्या है, आ, सियाचिन हिमनद सही है। और जो है फेडचेंको हिमनद जो है कहाँ पर है, दक्षिण पश्चिम पामेर में। तो यहाँ पे ये जो है गलत हो जाता है, यही सही है। बाकी बटूरा जो है हिमनद जो है कहाँ पर है, हुंजा यानी हिस्पार, हिस्पार घाटी। और मोहिल याद जो है सिंगसाल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित में से कौन एक जो है दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे बड़ी झील है? तो दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे बड़ी झील जो है आ, टोनले सैफ झील है, टोनले सैफ झील, डी ऑप्शन सही है। ये कहाँ पर है? कंबोडिया में स्थित है। अगला है क्वेश्चन नंबर उनसठ, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा जो है सर्वाधिक उपजाऊ होती है? तो उनसठ का सही जवाब है जो है चर्नोजेम जो मिट्टी है वो छोटी घास वाली स्टेपी मैदानों में पाई जाती है और इसमें ह्यूमस की अधिकता के कारण इसका रंग काला होता है। यह सर्वाधिक उपजाऊ और भुरभुरी मिट्टी है। इसमें उर्वरक व सिंचाई की आवश्यकता काफ़ी कम होती है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर साठ, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे है चिहुआहुआ जो पड़ता है मैक्सिको में, यहाँ पे जो है चांदी पाई जाती है, ये सही है। पिनाग द्वीप पड़ता है, ये मलेशिया में है, यहाँ पे टीन पाया जाता है, ये भी सही है। अगला है पिलबरा, पिलबरा जो है ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, यहाँ पे लौह अयस्क पाए जाते हैं, ये भी सही है।
अगला है डी डी ऑप्शन विटवाटरसरैंड, ये कहाँ पे पड़ता है? साउथ अफ्रीका में। और ये यहाँ पे क्या पाया जाता है? जो है यहाँ पे सोना पाया जाता है, ना कि हीरा। और हीरा कहाँ पे पाया जाता है? जो है किम्बरले, दक्षिण अफ्रीका में। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकसठ, इकसठ नंबर क्वेश्चन है कि जापान की राजधानी टोक्यो किस द्वीप पर अवस्थित है? तो जापान की राजधानी टोक्यो जो है जापान में जो है चार बड़े आकार के द्वीप है। पहला है होन्शू, पहला है होन्शू, दूसरा है क्यूशू, तीसरा है शिकोकू और चौथा है होक्काइडो। और होन्शू जो द्वीप है इसी द्वीप पर ही जो है जापान की राजधानी टोक्यो स्थित है और इसी द्वीप पर जो है जापान का सबसे बड़ा मैदान जो है क्वांटो भी स्थित है। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन नंबर बासठ, केप केप अगलुहास के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है यह दक्षिण अफ्रीका के वेस्टर्न केप में स्थित एक चट्टानी क्षेत्र है। दूसरा कथन है यह हिंद महासागर एवं अटलांटिक महासागर को पृथक करता है। तो यहाँ पे सत्य कथन का चुनाव करना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो बासठ का सही जवाब है जो है सी ऑप्शन, दोनों ही कथन सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि सभी अक्षांश रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होती हैं। दूसरा कथन है सभी अक्षांश रेखाएं जो है बृहत वृत्त होती हैं। तो कोट की सहायता से सत्य कथन का चुनाव करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे तिरसठ का देखा जाए तो पहला कथन यहाँ पे सही है, पहला कथन यहाँ पे सही है, लेकिन दूसरा कथन यहाँ पे असत्य है, क्योंकि जो है आ, कहा गया है कि जो है केवल भूमध्य रेखा ऐसी अक्षांश रेखा है जो बृहद वृत्त है, अन्य अक्षांश रेखाएं जो है न्यून वृत्त है, इसलिए यहाँ पे
जो है ए ऑप्शन करेक्ट है केवल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। तो ग्रहों का मिलान करना है उनकी विशेषताओं से। तो बुध के बारे में बात की जाए तो सर्वाधिक कक्षीय गत है, गति है इसकी, सर्वाधिक कक्षीय गति है, तीसरे से मिल जाएगा, तो यहाँ पे चौथा गलत हो जाएगा। अगला है अरुण ग्रह, यहाँ यह लेटा हुआ ग्रह है तो ये चौथे से मिल जाएगा, तो यहाँ पे ए भी गलत, बी भी गलत, सी ऑप्शन सही है। बृहस्पति के बारे में बात की जाए तो ये सबसे कम जो है परिभ्रमण करने में समय लेता है, तो ये जो है सबसे कम परिभ्रमण समय लेता है, इसलिए यहाँ पे ये सही है। अगला है वरुण जो है मीथेन वाला बादल बनाता है, इसलिए यह ये जो है दूसरे से मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर पैंसठ, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। तो यहाँ पे जो है पैंसठ में देखा जाए तो एक तरफ जो है डिसकंटिन्यूटी दे रखा है, दूसरी तरफ उनकी लोकेशन दे रखी है। तो पहला है कोनराड, कोनराड का मिलान क्या होगा? कोनराड का मिलान होगा बाह्य क्रस्ट एवं आंतरिक क्रस्ट, तो बाह्य क्रस्ट तीसरे से मिल जाएगा। और मोहो का मिलान होगा आंतरिक क्रस्ट एवं बाह्य मेंटल, तो जो है आ, इसका मिलान जो है दूसरे से हो जाएगा। और अगला है रेपिटी, तो रेपिटी का मिलान होगा बाह्य मेंटल एवं आंतरिक मेंटल। और डी का होगा लेहमैन, इसका मिलान होगा बाह्य कोर एवं आंतरिक कोर। तो इस प्रकार से ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छाछठ, छाछठ नंबर क्वेश्चन है आ, होस्ट पर्वत का निर्माण होता है। तो इसका निर्माण कब होता है? आ, दो भ्रंशों के किनारे के जो है स्तंभ यथावत रहें एवं बीच का स्तंभ ऊपर उठ जाए तब इस पर्वत का निर्माण होता है। तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में दे रखा है कि सुनामी किसी समुद्र में जल के भारी मात्रा में जो है विस्थापन के कारण उत्पन्न होती है। इसका कारण है कि सुनामी का प्रमुख कारण जो है भूकंप है। आ, तो नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो 67 को देखा जाए तो 67 में जो है सी ऑप्शन सही है, ए ए तो सही है परंतु आर गलत हो जाता है, आर गलत हो जाता है। यहाँ पे कि लिखा है कि सुनामी प्रमुख कारण, सुनामी का प्रमुख कारण जो है भूकंप है। तो यहाँ पे जो है कहा जा सकता है कि जो है कोई भी हलचल जो समुद्र के जल को समानता समान अवस्था से विस्थापित करने की क्षमता रखता हो उसे सुनामी कहा जा सुनामी कहा जाता है या उसका सुनामी का कारण हो सकता है। और सुनामी की की उत्पत्ति जो है समुद्र में तब होती है जब समुद्र के नीचे भूकंप, ज्वालामुखी विस्फोट या जो है भूस्खलन के कारण पानी का अचानक विस्थापन होता है।
तो यहाँ पे जो है गलत हो जाता है, केवल एक कारण नहीं होता है। अगला है question number sixty eight. Sixty eight number question देखा जाए तो निम्नलिखित में से सही कथन का चुनाव करना है। पहला है प्रवाल द्वीप का निर्माण जो है मूंगा जीव के द्वारा होता है एवं प्रवाल द्वीप जो है महासागरों के मध्य पाए जाते हैं। दूसरा कथन है कि मालदीव जो है मार्शल द्वीप और गिलबर्ट द्वीप प्रवाल द्वीप के उदाहरण है। ठीक है, मालदीव जो है मार्शल द्वीप और गिलबर्ट द्वीप प्रवाल द्वीप के उदाहरण है। तो यहाँ पे देखा जाए तो अड़सठ में देखा जाए तो जो है दोनों ही कथन सही है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। तो घास के मैदानों का मिलान करना है उनके क्षेत्रों से। तो वेल्ड जो घास का मैदान है इसका मिलान होगा दक्षिणी अफ्रीका से। सवाना का घास मैदान जो है इसका मिलान होगा सूडान से, और लानोज का जो घास मैदान है ये इसका मिलान होगा कोलंबिया से, और सिराडो का मैदान है ये ब्राज़ील से मिलेगा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट में दे रखा है प्रसिद्ध उपनाम और एक दूसरी तरफ दे रखा है देश, राज्य या स्थान का। तो यूरोप की तेल राजधानी जो है ये जो है एबरडीन में स्थित है, चौथे से मिल जाएगा। और जो है ब्लू ग्रास स्टेट जो है ये जो है केंटुकी में है स्थित है, तीसरे से मिल जाएगा। मोतियों का द्वीप जो है बहरीन को कहा जाता है, और नगरों का शहर जो है वेनिस। तो इस प्रकार से यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के अनुसार जो है पेंजिया का विभाजन अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में हुआ है। तो ये किस काल में हुआ है ये बताना है। तो ये जो है अंगारा लैंड जो था वो उत्तरी भाग था और गोंडवाना लैंड जो था वो दक्षिणी भाग था, और ये ये लगभग जो है 20 करोड़ वर्ष पूर्व जो है कार्बोनिफेरस काल में हुआ था इसका विभाजन। और महाद्वीपीय विभाजन सिद्धांत का प्रतिपादन जो है अल्फ्रेड वेगनर ने सन 1912 में किया था। तो यहाँ पे जो है सही जवाब होगा कार्बोनिफेरस काल में, बी ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, सिंगापुर द्वीप और मलय प्रायद्वीप को अलग अलग करती है कौन सी जलसंधि? तो इस जलसंधि का नाम है जोहोर जलसंधि, बी ऑप्शन राइट है। अगला है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। घाटियों का मिलान करना है उनकी स्थिति से। तो पहला है बादा घाटियाँ है, ये इंडोनेशिया में है, तीसरे से मिल जाएगा। तो यहाँ पे बी और सी गलत हो जाएगा। किंग घाटी जो है ये ऑस्ट्रेलिया में है, तो ये चौथे से मिल जाएगा। तो यहाँ पहला भी गलत हो जाएगा, डी ऑप्शन सही जवाब है। और रैबिट के बारे में बात की जाए संयुक्त राज्य अमेरिका में, पो घाटी जो है इटली में।
अगला है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, प्रतिचक्रवात की विशेषताएं कौन सी हैं? पहला है केंद्र में दाब प्रवणता अधिक होती है और दूसरा है केंद्र में वायु दाब न्यूनतम होता है, तीसरा है मौसम साफ रहता है, चौथा है वाताग्र नहीं बनते हैं। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन जो है गलत है, चयन करना है उसका। तो यहाँ पे देखा जाए तो चौहत्तर का ए ऑप्शन यहाँ पे गलत है, क्योंकि पहला और दूसरा यहाँ पे गलत हो जाता है। प्रतिचक्रवात चक्रवात चक, प्रतिचक्रवात जो है चक्रवातों के विपरीत होते हैं और ये उच्च वायुमंडलीय दबाव वाले क्षेत्र में बनते हैं और केंद्र में जो है इनके केंद्र में जो है दाब प्रवणता कम होती है, इनके केंद्र में दाब प्रवणता कम होती है, यहाँ पे लिखा है अधिक, इसलिए ये गलत है। और केंद्र में जो है वायु दाब अधिकतम होता है जबकि न्यूनतम लिखा है, और मौसम साफ रहता है। और प्रतिचक्रवात जो है विभिन्न वायु घटकों से बने होते हैं, लेकिन वायु राशियाँ जो है साफ, शुष्क और शांत होती हैं, उनके पास जो है छोटे वायु दाब प्रवणता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर। पिछहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है आपको कि सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। देशों का मिलान उनकी राजधानियों से करना है, तो ग्रेनाडा की है सेंट जॉर्ज, तो यहाँ पे दूसरा, और बहामास की राजधानी क्या है? नसाउ, चौथे से, तो दूसरा चौथा, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। और कोस्टारिका की राजधानी क्या है? सैन जोस, पहले से। और होंडुरास की राजधानी क्या है? जो है तेगुसिगल्पा। अगला है क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, निम्नलिखित में से इजराइल के संदर्भ में गलत कथन का चुनाव करना है। तो पहला कथन है कि रूम सागर के पश्चिमी तट पर यह स्थित है। दूसरा है इसकी राजधानी जो है यरूशलेम में अवस्थित है। तीसरा है उत्तरी भाग में भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। चौथा है जॉर्डन नदी जो है रिफ्ट घाटी में जो है स्थित है। तो यहाँ पे देखा जाए तो पूछा गया गलत के लिए, तो पहला कथन यहाँ पे गलत है, बाकी जो है दूसरा तीसरा चौथा सही है, क्योंकि जो है इजराइल जो है रूम सागर के पूर्वी तट पे स्थित है, ना कि पश्चिमी तट पे, तो इसलिए जो है ये कथन गलत है। अगला है क्वेश्चन नंबर 77, निम्नलिखित में से किसे जो है थालवेग नियम के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में अंकित किया गया है? तो यहाँ पे देखा जाए तो 77 का सही जवाब है सर ग्रीक को। सर क्रीक को जो है थालवेग नियम के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में अंकित किया गया है सर क्रीक को। तो यहाँ पे जो है ये ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन नंबर 78, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करना है। यहाँ पे तो देशों का मिलान करना है उनके तेल क्षेत्र से, तो ईरान का तेल क्षेत्र क्या है ये बताना है आपको। तो ये है मस्जिद ए सुलेमान, ये मिलान सही है। इराक का क्या है? आ, किरकुक, ये भी सही है। कुवैत का क्या है? बरघान, ये भी सही है। सऊदी अरब का क्या है? तम्मम, ये भी सही है। तो पहला दूसरा तीसरा चौथा, ये ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 79, ला प्लाटा के मैदान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? पहला कथन है कि इस मैदान का निर्माण जो है ओरिनोको तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा किया गया है। दूसरा कथन है इस मैदान में पंपास नामक शीतोष्ण घास घास के मैदान पाए जाते हैं। तो यहाँ पे 79 का करेक्ट आंसर होगा, 79 का सही जवाब होगा ए ऑप्शन, पहला सही है लेकिन दूसरा यहाँ पे गलत है। दूसरा यहाँ पे गलत है क्योंकि जो है आ, ला प्लाटा का मैदान जो है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में ब्राजील पठार के दक्षिण में स्थित है और इस मैदान का निर्माण जो है पराना तथा पराग्वे तथा उनकी सहायक नदियों द्वारा किया गया है। और जो है इस मैदान में शीतोष्ण घाट के मैदान पाए जाते हैं जिन्हें पंपास कहा जाता है। तो यहाँ पे पहला कथन जो है गलत है लेकिन दूसरा यहाँ पे सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। तो बंदरगाहों का मिलान करना है देश से। तो मतादी जो बंदरगाह है ये कहाँ पे है? ये जो है कांगो गणतंत्र जो है जायरे में है। तो दूसरे से मिलेगा। तो यहाँ पे पहला गलत, डी गलत और बी गलत। अगला है आ, पोर्ट हरकोर्ट, ये कहाँ पे है? नाइजीरिया में। तो ये पहले से मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है आ, अगला है मीना अल अहमदी, ये कहाँ पे है? ये कुवैत में है। तो जो है यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिकंदरिया जो पड़ता है ये मिस्र में पड़ता है। अगला क्वेश्चन नंबर इक्यासी, निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है नगर मकर रेखा पर स्थित है? तो इस नगर का नाम है आ, साओ पालो। ये जो है साओ पालो जो है ब्राजील का सर्वाधिक घना सबसे बड़ा नगर है जो मगर मकर रेखा पर स्थित है। यहाँ संसार की सबसे बड़ी कौवा मंडी है। यह ब्राजील का सब एक महत्वपूर्ण औद्योगिक प्रदेश है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयासी, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। कोयला उत्पादक क्षेत्र है उनका मिलान करना है देशों से। तो जो है डो डोनबास जो कोयला उत्पादक क्षेत्र है ये है यूक्रेन में। और जो है रेड बेसिन है ये कहाँ पे है? चीन में। और जो है रूर घाटी कहाँ पे है? ये जर्मनी में है। और ओपलेशियन ये है यूएसए में। तो यहाँ पे सही मिलान होगा बी ऑप्शन। अगला है क्वेश्चन नंबर तिरासी। क्वेश्चन नंबर तिरासी है उत्तरी अमेरिका की सर्वोच्च चोटी अवस्थित कहाँ पर है? तो ये जो है यह चोटी कौन सी है उत्तरी अमेरिका की? माउंट मैकिनली है जो छः हज़ार एक सौ चौरानवे मीटर की है। ये अलास्का श्रेणी में स्थित है। तो यहाँ पे जो है सही जवाब है सी ऑप्शन।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरासी, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? पहल, यहाँ पे देखा जाए तो बी ऑप्शन असत्य है, ये खारे पानी की झील है। यूरोप की सबसे बड़ी झील जो है लेडो जेस्को है और यह जो है सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। ये असत्य है क्योंकि जो है ये मीठे पानी की झील है और यह जो है यह ओजेरा रूस में अवस्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? पवनों का नाम और उनका स्थान दे रखा है। तो यहाँ पे हबूब जो पवन है, पवनों का नाम है, ये जो है एक मजबूत रेतीला तूफान है जो सूडान के दक्षिणी किनारों में होता है, ना कि जो है ईरान में। तो ये सही मिलान नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियासी, ड्रमलिन के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन सा कारक उत्तरदायी है? तो ये जो है ड्रमलिन होता है ये, तो इसका आकार जो है उल्टी नौका के समान होता है और जब हिमानियों के जो है तलस्थ हिमोढ़ का जो है थोड़े थोड़े समय पर जो है गुम्बदाकार टीलों के रूप में जो है जमाव होता है तो उसे जो है बनी स्थलाकृतियों को जो है ड्रमलिन कहा जाता है। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? बी ऑप्शन, हिमानी कहा जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर सत्तासी, निम्नलिखित में से किस देश की समुद्री तटरेखा नहीं है? तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन बोलीविया की जो है समुद्री तटरेखा नहीं है, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि विश्व की विश्व के अधिकांश प्लेसर निक्षेप जो है दक्षिण पूर्व एशिया में फैले हैं। दूसरा कथन है कि विश्व में प्राप्त होने वाली टीन का अधिकांश प्लेसर निक्षेपों से प्राप्त होता है। तो यहाँ पे देखा जाए तो अट्ठासी का सही जवाब क्या होगा? सी ऑप्शन, पहला दूसरा दोनों ही सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी एक जो है विषुवत रेखी अफ्रीका के कांगो बेसिन के वर्षा वनों में रहने वाली जनजाति है? तो यहाँ पे देखा जाए तो अट्ठासी तो हो चुका है, नवासी का सही जवाब है ये ऑप्शन पिग्मी कहा जा, पिग्मी जनजाति है जो कांगो बेसिन की वर्षा वनों में रहने वाली जनजाति है। यह एक शिकारी जनजाति है, शिकार करने वाली जनजाति है। अगला है क्वेश्चन नंबर नब्बे, निम्नलिखित में से कौन सा जो है मेघ गर्जन के प्रमुख कारण है? पहला है संघनन, दूसरा है उच्च ताप एवं आर्द्रता, तीसरा है ऊर्ध्वाधर हवा। तो कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करना है। तो यहाँ पे मेघ गर्जन तड़ित झंझा, तड़ित झंझा की एक ही प्रक्रिया है। तो यहाँ पे जो है पहला, दूसरा और तीसरा सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, पृथ्वी की आंतरिक दशाओं की जानकारी प्राप्त करने में प्राकृतिक स्रोत के रूप में नहीं है। कौन सा नहीं है? तो प्राकृतिक स्रोत कौन कौन से हैं? भूकंपी तरंगे, ज्वालामुखी उद्गार, गुरुत्वाकर्षण बल। लेकिन अप्राकृतिक स्रोत होते हैं तापमान, दबाव और घनत्व। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन करेक्ट होगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बानवे, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य के लिए पूछा है तो बानवे में जो है इसका मध्यवर्ती भाग निम्न भूमि प्रदेश कहलाता है। ये जो है नहीं माफ़ कीजिएगा, इसके दक्षिण में जो है आ, कारपेंटेरिया की खाड़ी अवस्थित है। ये जो है कथन असत्य है क्योंकि जो है कारपेंटेरिया की खाड़ी जो है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के उत्तर में स्थित है, ना कि दक्षिण में। ये कथन गलत है, इसलिए जो है यही कथन सही होगा। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे सी ऑप्शन सही कर दिया था हमने, तो यहाँ पे सही कर लीजिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरानवे, निम्नलिखित में से कौन सी गर्म महासागरीय जलधारा नहीं है? नहीं के लिए पूछा गया है, तो कनारी जलधारा जो है ठंडी जलधारा है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरानवे। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में दे रखा है कि समताप मंडल को जेट विमानों की उड़ान हेतु आदर्श माना गया है और इसका कारण है कि इस परत में ईंधन की खपत कम होती है। तो यहाँ पे देखा जाए पहला कथन तो सही है, लेकिन इसका कारण जो है ये गलत है, क्योंकि जो है समताप मंडल जो है बादल तथा अन्य मौसमी घटनाओं से मुक्त होता है, इसलिए जो है जेट विमानों को समताप मंडल को उड़ान भरने हेतु आदर्श स्थिति में माना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचानवे, निम्नलिखित में से कौन सी एक झील जो है जो है बोलिविया एवं पेरू के मध्य स्थित है? तो बोलिविया और पेरू के मध्य जो है जो है टिटिकाका झील स्थित है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। अगला क्वेश्चन नंबर छियानवे, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला कथन है कि सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत जो है भूमि है। दूसरा कथन है कि सागरीय जल की लवणता में सोडियम क्लोराइड का अधिकतम स्थान है। तो यहाँ पे देखा जाए तो दोनों ही कथन सही है, सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तानवे, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। तो यहाँ पे संघाई दे रखा है एक केंद्र और उसका उद्योग दे रखा है। तो संघाई में क्या है, वस्त्र और मशीनरी का उद्योग है, और मिलान में जो है रेशम वस्त्र उद्योग है, और नगोया में जो है ऑटोमोबाइल उद्योग है, और जो है हवाना में जो है सिगार उद्योग है। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, ज्वालामुखी क्रिया से मानव को होने वाले लाभों में निम्न में से कौन एक शामिल नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन विस्थापन शामिल नहीं है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, निम्न राष्ट्रों में से किसमें मानव समय रेखाओं की संख्या अधिकतम है? तो यहाँ पे जो है आ, मानव रेखाओं की संख्या बारह है, और जबकि रूस में जो है आ, फ्रांस में तो बारह है और रूस में ग्यारह है, यूएसए में जो है सात है और ऑस्ट्रेलिया में तीन है। तो इस प्रकार से सी ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सौ, जकारू क्या होता है? तो जकारू ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्रों पर कार्य करने वाले लोगों लोगों को कहा जाता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और ऑस्ट्रेलिया में विश्व की सर्वाधिक भेड़ें पाई जाती हैं। यहाँ मेरिन, मेरिनो जाति की भेड़ों से सबसे अच्छी किस्म का ऊन प्राप्त किया जाता है। अगला है क्वेश्चन नंबर 101, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है कि स्वर्णिम त्रिकोण दक्षिण पूर्व एशिया का अफीम उत्पादक क्षेत्र है। दूसरा कथन है कि बरमुडा बरमुडा त्रिकोण जो है दक्षिण प्रशांत महासागर में स्थित एक क्षेत्र है। तो यहाँ पे सत्य कथनों का चुनाव करना है। तो यहाँ पे पहला सही है, लेकिन दूसरा यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि जो है बरमुडा त्रिकोण जो है जो है दक्षिण नहीं उत्तर पश्चिम अटलांटिक महासागर में स्थित त्रिकोणी समुद्र क्षेत्र है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 102, सूची फर्स्ट को सेकंड के सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। तो देश का मिलान करना है उनकी राजधानियों से। तो यहाँ यहाँ देखें तो तुर्कमेनिस्तान की राजधानी क्या है? जो है अश्खाबाद। तो यहाँ पे मिलान हो जाएगा दूसरे से, तो यहाँ पे सी और ए गलत हो जाएगा। उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? जो है ताशकंद, पहले से मिल जाएगा। और किर्गिस्तान की राजधानी क्या है? जो है बिश्केक, तो तीसरे से मिल जाएगा। बी ऑप्शन सही है। तजाकिस्तान की राजधानी है दुशांबे। अगला है क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से कौन सा जो है स्थलावृत देश है? पहला है दक्षिणी सूडान, दूसरा है बोलिविया, तीसरा है स्विट्जरलैंड। तो यहाँ पे देखा जाए तो सभी जो है स्थलावृत देश हैं, तो डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? स्थानीय पवन और देश दे रखा है। तो यहाँ पे देखा जाए तो 104 में देखा जाए तो डी ऑप्शन जो है सही सुमेलित नहीं है कि ब्लैक रोलर जो है अर्जेंटीना में है, ये जो है उत्तरी अमेरिका के विशाल मैदान में उत्तर पश्चिम में बहने वाली गर्म एवं शुष्क धूल भरी पवन है। तो यहाँ पे ये जो है मिलान सही नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 105, निम्नलिखित द्वीपों में से कौन सा एक जो है माइक्रोनेशिया के अंतर्गत नहीं आता है? तो इसका नाम है, इसका नाम क्या है? बी ऑप्शन टोंगा। टोंगा जो है माइक्रोनेशिया के अंतर्गत नहीं आता है, क्योंकि माइक्रोनेशिया द्वीप समूह में चार द्वीप सम्मिलित हैं। पहला है कैरोलिन जो इसमें दे रखा है, दूसरा है गिलबर्ट ये दे रखा है, तीसरा है मेरियाना, चौथा है मार्शल ये भी दे रखा है, इसलिए यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 106, ओशेनिया का सबसे बड़ा व सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? तो यहाँ पे जो है ओशेनिया का सबसे बड़ा देश जो है ऑस्ट्रेलिया है और सबसे छोटा जो है नौरू है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 107, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट के प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चुनाव करें। खनन क्षेत्र का जो है उनकी अवस्थिति से मिलान करना है, तो जो है हिडाल्गो जो खनन क्षेत्र है ये कहाँ पे है? ये मैक्सिको में है, तो दूसरे से मिल जाएगा, पहला दूसरा गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला है ब्रिटिश कोलंबिया जो पड़ता है खनन क्षेत्र, ये कनाडा में है, ये पहले से मिल जाएगा। और माउंट ईसा कहाँ पे है? ये ऑस्ट्रेलिया में है और बोको गिनी में है, तो इस प्रकार से यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में कहा गया है कि शीतोष्ण कटिबंधी चक्रवातों की सक्रियता तथा जेट स्ट्रीम में गहरा संबंध होता है। इसका कारण है कि जब, जब धरातली शीतोष्ण कटिबंध चक्रवातों के ऊपर क्षोभमंडली, क्षोभमंडली जेट स्ट्रीम की स्थिति होती है तो ये चक्रवात अधिक प्रबल हो जाते हैं। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही जवाब होगा, ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या कर रहा है। अगला है क्वेश्चन नंबर 109, निम्नलिखित में से कौन सा जो है, जो है एस्किमो जनजाति से संबंधित है? पहला है कयाक, दूसरा है इग्लू, तीसरा है रेंडियर, चौथा है हारपून। तो यहाँ पे सही जवाब है डी ऑप्शन, सारे ही, क्योंकि जो है कयाक होता है सील मछली की खाल से बनी नाव होती है, और इग्लू होता है बर्फ का बना हुआ घर, और जो है रेंडियर होता है हिरन की एक प्रजाति, और चौथा है हारपून, ये है शिकार हेतु जो हथियार इस्तेमाल किए जाते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 110, मूरलैंड कहाँ पर अवस्थित एक मध्यवर्ती उच्च भूमि है? तो ये जो है मूरलैंड जो है ग्रेट ब्रिटेन में अवस्थित एक मध्यवर्ती उच्च भूमि है। इसे मूरलैंड कहा जाता है क्योंकि यहाँ पेड़ नहीं पाए जाते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 111 है, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करें। ऑस्ट्रेलिया के प्रांत हैं और उनकी राजधानियां हैं। तो न्यू साउथ वेल्स की राजधानी क्या है? सिडनी। और क्वींसलैंड की राजधानी क्या है? ब्रिस्बेन। और जो है विक्टोरिया की राजधानी क्या है? मेलबर्न। और जो है पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? पर्थ। तो इस प्रकार से यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है। आगे बढ़ते देखते क्वेश्चन नंबर 112 है। 112 नंबर क्वेश्चन देखा जाए तो 112 में क्या दे रखा है? निम्नलिखित में से किस एक देश की सीमा जो है यूक्रेन से नहीं लगती है? तो यहाँ पे देखा जाए तो यूक्रेन जो है पूर्वी यूरोप में स्थित एक देश है और इसकी सीमा जो है रूस, Belarus, Poland, Slovakia, Hungary, Romania, Moldova इत्यादि देशों से लगती है, जबकि ऑस्ट्रिया से नहीं लगती है, इसलिए यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 113 है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर जो है खैबर दर्रे के सबसे निकटतम है? तो यहाँ पे देखा जाए तो खैबर दर्रे के सबसे निकटतम जो है शहर पेशावर है, ये ऑप्शन करेक्ट है। तो खैबर दर्रा जो है उत्तर पश्चिमी पाकिस्तान की सीमा और अफगानिस्तान के जो है काबुल स्थित जो काबुल का क्षेत्र पड़ता है जिसे काबुलिस्तान कहा जाता है, उस मैदान के बीच जो है हिंदू कुश के सफ़ेद कोह पर्वत श्रृंखला में स्थित एक प्रख्यात ऐतिहासिक दर्रा है और इसलिए यहाँ पे कहा जा सकता है कि सबसे निकटतम शहर जो है पेशावर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 114 है, निम्नलिखित पर विचार करें। पहला दे रख, एक तरफ दे रखा है समुद्री जलधारा, दूसरी तरफ महासागर। तो जो है बेंगुला धारा के बारे में बात की जाए तो बेंगुला धारा जो है आ, आ, किस महासागर में है? तो अटलांटिक महासागर। और जो है अगुलहास धारा जो है ये हिंद महासागर के तहत और कैलिफोर्निया धारा जो है प्रशांत महासागर के तहत। तो यहाँ पे सही सुमेलित होने का देखा जाए तो जो है केवल केवल और केवल केवल और केवल केवल और केवल जो है दूसरा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 115 है, अफ्रीका के विक्टोरिया जलप्रपात के अंतर्गत निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला है ये, पहला कथन है ये जॉम्बेजी नदी पर स्थित है और दूसरा कथन है ये जाम्बिया एवं मोजाम्बिक की सीमा पर अवस्थित है। तो यहाँ पे देखा जाए तो जो है पहला कथन तो यहाँ पे सही है, लेकिन दूसरा कथन यहाँ पे गलत है क्योंकि यह जो है जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा पर स्थित है और इसकी ऊंचाई जो है 355 जो है 355 फीट है। किसके बारे में बात हो रही है? अफ्रीका के विक्टोरिया जलप्रपात के बारे में। अगला क्वेश्चन नंबर 116 है, मिनास गिराइस किस देश में अवस्थित खनिज भंडार का प्रमुख क्षेत्र है? तो यह जो है ब्राजील में स्थित है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। यहाँ पर लोहा तथा अभ्रक के भंडार है। अगला क्वेश्चन नंबर 117 है, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। तो जनजातियों का मिलान करना है उनके क्षेत्र से। तो बुश जनजाति जो है कालाहारी से मिलेगा और जो है बंटू जनजाति जो है उपसहारा से मिलेगा और जो है पिग्मी जो है कहाँ से मिलेगा? कांगो बेसिन से और मसाई जो है पूर्वी अफ्रीका से। तो इस प्रकार यहाँ पे बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 118 है, निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है बाल्टिक सागर के तट पर स्थित नहीं है? तो यहाँ पे देखा जाए बाल्टिक सागर के तटीय देश कौन से है? डेनमार्क है, इस्टोनिया है, फिनलैंड है, जर्मनी है, लाटविया है, लिथुआनिया है, पोलैंड है, रूस है और स्वीडन है। लेकिन जो है नॉर्वे नहीं है। सी ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 119, निम्नलिखित पश्चिमी अफ्रीकी देशों का पश्चिम से पूर्व, पूर्व की ओर सही क्रम क्या होगा? तो पहले होगा आइवरी कोस्ट, तीसरा, फिर होगा घाना, फिर होगा टोगो, फिर होगा बेसिन। तो यहाँ पे सी ऑप्शन राइट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 120, निम्नलिखित में से कौन सा एक देश जो है विषुवत रेखा पर स्थित नहीं है? तो मालदीव, युगांडा तथा ब्राजील जो है विषुवत रेखा पर स्थित है, जबकि जो है बोत्सवाना जो है आ, मकर रेखा पर स्थित है, इसलिए सी ऑप्शन राइट है। अगला है क्वेश्चन नंबर 121, सूची फर्स्ट को सेकंड के साथ में सम्मिलित करें और कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। तो नगरों का मिलान करना है नदी से, तो यहाँ पे वारसा नगर जो है ये किस नदी के तट पर है? तो जो है विस्चुला नदी के, तो यहाँ पे जो है दूसरे से मिल जाएगा। तो यहाँ पे बी गलत, सी गलत, डी गलत, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। जो है कराकास जो है गुरे नदी, और जो है कीव जो है नीपर नदी, और जो है मैड्रिड जो है मंजानारेस। अगला है क्वेश्चन नंबर 122, निम्नलिखित में से किस एक राजधानी से होकर डेन्यूब नदी नहीं गुजरती है? तो डेन्यूब नदी जो है आ, डेन्यूब नदी जो है यूरोप की पांच राजधानियों से होकर गुजरती है, जो है बुडापेस्ट जो हंगरी है, वीना ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया और बेलग्रेड जो है यूगोस्लाविया, और जो है बुखारेस्ट है रोमानिया, और ब्रटिस्लावा जो है स्लोवाकिया। तो इस प्रकार यहाँ पे सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। पेरिस का जिक्र नहीं आया, पेरिस। अगला है क्वेश्चन नंबर 123, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? तो यहाँ पे देखा जाए तो जो है यहाँ पे सही सुमेलित ये भी है, ये भी है, ये भी, ये भी है, डी ऑप्शन सही जवाब। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 124, ऑस्ट्रेलिया के किस भाग में सवाना तुल्य जलवायु पाई जाती है? तो यहाँ पे सवाना तुल्य जलवायु को जो है सूडान तुल्य जलवायु भी कहा जाता है। और इसका विस्तार के बारे में बात की जाए, इसके विस्तार के बारे में बात की जाए तो ये जो है पाँच डिग्री से दस डिग्री, पाँच से दस डिग्री से प्रारंभ होकर पंद्रह से बीस डिग्री अक्षांश तक पाया जाता है। और ऑस्ट्रेलिया का उत्तरी ऑस्ट्रेलिया तथा क्वींसलैंड प्रदेश इसके अंतर्गत आते हैं। और सवाना तुल्य जलवायु में औसत वार्षिक वर्षा जो है सौ से एक सौ पचास सेमी होती है और इन क्षेत्रों में घास के मैदान पाए जाते हैं। तो यहाँ पे सही जवाब होगा Queensland, C option. Next question number 125, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। तो अभिकथन में दे रखा है कि आर्द्र जलवायु में पसीना तेजी से वाष्पित हो, हो जाता है। इसका कारण है कि मानव गर्म एवं आर्द्र जलवायु में सहज महसूस करता है। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव करना है।
तो यहाँ पे 125 को देखा जाए तो पहला कथन तो सही है, लेकिन इसका कारण आर गलत है, क्योंकि जो है मानव गर्म एवं आर्द्र जलवायु में सहज महसूस नहीं करता है, यहाँ तक कि यह मानव की कार्य क्षमता को भी कम कर देता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 126, मई 2023 में निम्नलिखित यूरोपीय देशों में से कौन सा एक जो है देश ऐसा था जिस, जिसने एक शराब पर स्वास्थ्य चेतावनी लगाने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? तो यह देश कौन सा था? आयरलैंड था। ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 127, मई 2023 में इंडोनेशिया में संपन्न बयालीसवें शिखर आसियान सम्मेलन में किस देश को संगठन के 11वें सदस्य देश के रूप में शामिल किया गया है? तो उस देश का नाम बताना है आपको। सही जवाब है B option Timor Leste. B option यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 128, मई 2023 में जापान में संपन्न उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस शहर में महात्मा गांधी की एक प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो उस शहर का नाम बताना है। तो सही जवाब है हिरोशिमा। ये ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 129, मई 2023 में बत्तीसवें अरब लीग शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन जो है जेद्दा सऊदी अरब में किया गया। ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अरब लीग जो है अरब देशों का रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है और मार्च 1945 में इसका गठन जो है काहिरा मिस्र में किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 130, मई 2023 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा नए संसद भवन का उद्घाटन किया गया। इस भवन में राजदंड के प्रतीक सेंगोल की स्थापना की गई। इस, इस सेंगोल का संबंध किससे है? तो इसका संबंध जो है, जो है चोल साम्राज्य से है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 131, मई 2023 में ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन यूके लंदन में किया गया। तो ए ऑप्शन करेक्ट है। अगला है क्वेश्चन नंबर 132, मई 2023 में निम्नलिखित में से किस स्थान पर देश के पहले राष्ट्रीय बांध सुरक्षा केंद्र को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई? तो ये जो है जयपुर में की जाएगी। ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसका उद्देश्य है कि बांधों को भूकंप जैसी आपदाओं से बचाया जाए। अगला है क्वेश्चन नंबर 133, मई 2023 में संयुक्त नौसैन्य अभ्यास टाइगर शार्क 40 का आयोजन किन दो देशों के मध्य संपन्न हुआ? तो ये जो है आ, बांग्लादेश और संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य संपन्न हुआ। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसका आयोजन स्थल जो है चट्टोग्राम बांग्लादेश था।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 134, पनडुब्बी बागसीर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है, ये भारतीय नौसेना की कलवरी क्लास प्रोजेक्ट 75 की छठी स्कॉर्पियन पनडुब्बी है। दूसरा है, इसका निर्माण Mazagon dock ship builders limited द्वारा किया गया है। तो यहाँ पे असत्य कथन को चुनना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो दोनों ही कथन यहाँ पे सही है, इसलिए डी ऑप्शन कथन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 135, मई 2023 में भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का हवाला देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने यह कहा कि राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण स्थापित करने वाला अध्यादेश इसके अनुकूल नहीं है? तो इसका उल्लेख अनुच्छेद 243 ए ए में मिलता है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 136, मई 2023 में किस राज्य में भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना शुरू करने की घोषणा की गई है? तो ये जो है कहाँ पे की गई है? 136 का सही जवाब है, यह सेवा जो है उत्तर प्रदेश में शुरू की गई है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। यह सेवा जो है नोएडा फिल्म सिटी एवं जेवर स्थित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के मध्य संचालित की जाएगी। अगला है क्वेश्चन नंबर 137, मई 2023 में जर्मनी में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटरिंग सम्मेलन में दुनिया की शीर्ष 500 सुपर कंप्यूटरिंग सूची में भारत के किस सुपर कंप्यूटर को 75वां स्थान दिया गया है? तो यहाँ पे सही जवाब है बी ऑप्शन, इरावत नाम है उस कंप्यूटर का, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इरावत सी डेक पुणे में स्थापित एआई आधारित एक सुपर कंप्यूटर है। अगला है क्वेश्चन नंबर 138, मई 2023 में छठवें हिंद महासागर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन जो है ढाका बांग्लादेश में किया गया। तो यहाँ पे ए ऑप्शन राइट है। अगला है क्वेश्चन नंबर 139, मई 2023 में निम्नलिखित में से किन्हें केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम प्रवीण कुमार श्रीवास्तव है। Praveen Kumar Srivastava D option correct है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 140, केंद्र सरकार द्वारा मई 2023 में दाम नामक खतरनाक मेलवेयर के संबंध में लोगों को चेतावनी जारी की गई। ये विशेष रूप से टारगेट करता है किसको? तो ये जो है एंड्रॉयड फ़ोन को टारगेट टारगेट करता है। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 141, मई 2023 में किस देश द्वारा लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल खाइबर का परीक्षण किया गया? तो ये किस देश द्वारा किया गया? तो इसका परीक्षण जो है ईरान द्वारा किया गया और इसकी मारक क्षमता 2000 किलोमीटर है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 142, मई 2023 में केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्री द्वारा किस देश में स्थित जो है सितवे बंदरगाह पर भारत के पहले मालवाहक जहाज की अगवानी की गई? तो ये जो है 142 का सही जवाब है ए ऑप्शन म्यांमार।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 143, मई 2023 में प्रसिद्ध अमेरिकी पत्रिका टाइम मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को अपने कवर पेज पर स्थान दिया? तो उसका नाम है Deepika Padukone. D option correct answer है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 144, मई 2023 में बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का शुभंकर जारी किया गया, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम जो है 144 का सही जवाब है ए ऑप्शन जीतू नाम है इसका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 145, मई 2023 में टाटा समूह के अध्यक्ष एस चंद्रशेखरन को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है सेवेलियर डे ला लाजेन डी होनूर से सम्मानित किया गया है? तो ये जो है पुरस्कार कहाँ का है? ये फ्रांस का एक प्रसिद्ध पुरस्कार है। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 146, मई 2023 में निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व कछुआ दिवस मनाया गया? तो ये जो है 23 मई 2023 को। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसका उद्देश्य है कि कछुओं एवं दुनिया भर में उनकी तेजी से गायब होते आवासों की रक्षा की जाए। अगला क्वेश्चन नंबर 147, इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है मई 2023 में यह पुरस्कार टाइम शेल्टर पुस्तक को प्रदान किया गया। दूसरा कथन है इसके लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव हैं। इसके लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव हैं। तो यहाँ पे देखा जाए तो 147 को देखा जाए तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है, दोनों ही कथन सही है। अगला क्वेश्चन नंबर 148, मई 2023 में निम्नलिखित में से किस यूरोपीय देश ने इच्छा मृत्यु को वैध घोषित किया है? तो इस, इस देश का नाम क्या है? पुर्तगाल। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, मई 2023 में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा राष्ट्रीय तटीय पुलिस अकेडमी के स्थायी परिसर की आधारशिला कहाँ पर रखी गई? तो ये आधारशिला जो है द्वारका गुजरात में रखी गई। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। और ये जो है 970 करोड़ रुपए इसकी लागत आई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 150, मई 2023 में विश्व आर्थिक स्थिति एवं संभावनाएं मिड 2023 नामक रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें वर्ष 2023 में भारत की विकास दर 5.8% अनुमानित किया गया। यह रिपोर्ट जारी की जाती है किसके द्वारा? यह रिपोर्ट विश्व बैंक द्वारा जारी की जाती है। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इसी के साथ ही dhyeya IAS संस्थान द्वारा संचालित यूपीपीसीएस का छठे क्रमांक का जो है टेस्ट पेपर यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching Examophobia YouTube channel.